तो हेलो गाइस, आज मैं बात करूंगा merigold पौधे का fertilizer के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो पौधा है कितने अच्छे से वो कितना हेल्दी दिख रहा है और कितने अच्छे से जो फ्लावरिंग कर रहा है। तो चलो अभी हम fertilizer के बारे में जानते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये है मस्टर्ड केक। इसको पहले हम पाउडर या दाने का फॉर्म में तोड़ देते हैं पहले। यहाँ पर हमने जो मस्टर्ड केक था उसका जो हम पाउडर बना लिए, इधर देख सकते हो छोटे-छोटे दाने के साइज में। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये डीएपी और डीएपी में मैं पोटास मिक्स किया है और एक किलो डीएपी पे मैं 250 ग्राम पोटास मिक्स किया है। तो अभी हम ये जो हमारा मस्टर्ड केक है, आप चाहे तो इसमें डायरेक्टली डीएपी को मिक्स कर सकते हो या आप ऑल्टरनेट कर सकते हो पौधे में डालने में। मतलब ये जो हमारा मस्टर्ड केक है, आप हफ्ते में एक बार और डीएपी को आप हफ्ते में एक बार दे सकते हो या दोनों को मिक्स करके three is to one ratio. यहाँ पर आप जितना भी जो केमिकल fertilizer है आप कम कर सकते हो, इतना उतना ही बेहतर है। मतलब आप इसका क्वांटिटी ज़्यादा रखना है और इसका कम रखना है ताकि जो पौधे का ग्रोथ है अच्छा हो और उसको कोई नुकसान भी ना हो। इधर आप देख सकते हो ये जो हमारा fertilizer है हम तैयार कर चुके हैं। यहाँ पर मैं डीएपी और पोटास और ये जो मस्टर्ड केक है वो सारे को इधर हमने मिक्स कर लिया है। अभी हम ये जो हमारा गेंदे का फूल है जस्ट थोड़ा ही देना है, मतलब ऐसे थोड़ा थोड़ा ही देना है। यहाँ पर आप देख सकते हो ज़्यादा नहीं देना है। तो अभी हम सारे के सारे जो पौधों में fertilizer डाल देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो पौधा था सारे में हम जो fertilizer ऐड कर दिए हैं। अभी हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल देंगे, यहाँ पर देख सकते हो। तो अभी, अभी हम थोड़ा इसमें पानी डाल देंगे। जो मैंने fertilizer आपको बताया ये आप एक बार यूज करके देखो, बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। और जो मेरा जो पौधा है आप देख सकते हो कितने अच्छे से इसका जो बर्ड्स आ रहे हैं और कितना अच्छा जो फूल है वो भी खिल रहा है। तो ये था आज का एक छोटा सा अपडेट। अगर मेरे ये video आपको पसंद आए तो लाइक करना और किसी के बारे में जानकारी चाहिए तो कमेंट में बताना और मेरे चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले video में।